अच्छा, पिछले वीडियो में हम Binary numbers की बात कर रहे थे और मैंने आपको ये दिखाया था। इसका ख़ास पर्पस कुछ नहीं था, बस इतना था कि इससे खेल सकते हैं और नंबर्स को बनाते हुए देख सकते हैं बाइनरी में। तो इसमें टोटल आठ एल ई डीज़ हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और ये इन आठ स्विचेस से कंट्रोल होती है। ओके, और इसको डिप स्विच बोलते हैं। अब मैं आ, ये जानना चाहता हूँ कि टोटल कितने नंबर्स हम इन आठ एल ई डीज़ पर काउंट कर सकते हैं। ओके, और इसका कारण मैंने बताया था पिछली बार कि अक्सर Arduino के Arduino के कोड्स में आप देखोगे एक संख्या बार बार आती है। मैं उस संख्या के बारे में असल में बताना चाहता हूँ। तो देखते हैं कितने टोटल नंबर्स लिखे जाते हैं इसके ऊपर, और नंबर्स कैसे काउंट कर रहे थे। ऑफ है एलईडी तो ज़ीरो, ऑन है तो वन। ओके, और मैंने पिछले वीडियो में बताया कि कैसे नंबर्स को इस पर बनाना है। तो अब देखते हैं कि कैसे करेंगे। अच्छा, मेरे लिए थोड़ा दिक्कत है। सो, पहली एलईडी पर तो ये रही आपकी आठ एलईडीज, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ठीक है, पहले सिर्फ दो की बात करते हैं। मान लीजिए आपको सिर्फ दो एलईडीज दी हुई हैं, आप टोटल कितनी संख्याएं, कुल कितनी संख्याएं गिन सकते हैं इन दो एलईडीज पर। पहला क्या है, ज़ीरो ज़ीरो, दोनों बुझी हुई हैं। दूसरा क्या था, इसको बढ़ा दिया था ज़ीरो वन, फिर ज़ीरो, इसको किया नेक्स्ट बढ़ाया ये वन, फिर ये, तो टोटल कितना हुआ, एक दो तीन चार। टोटल चार नंबर्स आप इस पर लिख सकते हैं। ओके, ज़ीरो से लेकर थ्री तक। ओके, तो ये पहला नंबर है zero one two three. Total कितने नंबर्स हुए, चार, एक दो तीन चार, और कहाँ से कहाँ तक, ज़ीरो से लेकर थ्री तक। ओके, अब इसको कैसे गिन सकते हैं हम, ये नंबर कैसे आई, ये नंबर ऐसे आई, पहली एलईडी पर आप दो नंबर्स लिख सकते हो, या तो ज़ीरो या तो वन। दूसरी एलईडी पर भी आप दो नंबर लिख सकते हो, ज़ीरो या वन। तो कुल चार पॉसिबिलिटीज़ हैं। जितनी पॉसिबिलिटीज़ इस एलईडी के लिए हैं, जो कि दो हैं, उनके साथ साथ उन हर पॉसिबिलिटी, इसकी हर पॉसिबिलिटी के लिए दो पॉसिबिलिटीज़ इधर भी हैं, राइट, या तो जली है या बुझी है। तो कुल हो गई two times two four, right. अगर तीन एलईडीज़ होंगी तो टोटल कितने नंबर्स लिख पाएंगे हम, इसके ऊपर दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, इसकी दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, इसकी दो पॉसिबिलिटीज़ हैं। Two times two times two is eight. Okay, total आठ नंबर, यानी कहाँ से कहाँ तक? ज़ीरो से लेके सेवन तक। ओके, ज़ीरो से सेवन आठ नंबर्स होते हैं, तो आप सात तक लिख पाओगे। ओके, तो अब देखते हैं हमारे अगर आठ एलईडीज़ हैं तो क्या होगा। तो मेरे को लिखना है टू, थोड़ा सा मुड़ जाता हूँ मैं, ठीक से दिख रहा है क्या आपको? Anyway, so two into two into two into two, एक दो तीन चार, into two into two into two, कितना हुआ? एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। ओके, ये हो गया। टोटल आप इतनी संख्याएँ लिख सकते हैं इन चार एलईडीज़ के ऊपर। ये कितना होता है? Two into two is four and four into four is sixteen, तो ये यहाँ से यहाँ तक टोटल सिक्सटीन हुआ, इंटू ये भी सिक्सटीन है, और सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन क्या होता है? वो होता है two fifty six. Okay, so total numbers जो आप लिख सकते हैं वो है टू फिफ्टी सिक्स। तो कहाँ से कहाँ तक संख्या गिन पाओगे आप? ज़ीरो से लेकर टू फिफ्टी फाइव तक। ओके, और अक्स आप जब कोडिंग करेंगे Arduino की तो आपको ये नंबर बार बार इस्तेमाल करना पड़ेगा टू फिफ्टी फाइव। और उसका कारण ये है कि आप आठ बिट यूज़ कर रहे हैं, एट बिट्स। ओके, हर एक एलईडी जो है, एलईडी तो खेलने के लिए थी, पर आ, हर एक एलईडी जो है दो पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन रखती है, एक ज़ीरो और एक वन, और इसको बोलते हैं एक bit. Okay, one bit of information. एक बिट ऑफ इंफॉर्मेशन में आ, कितने चीज़ें, कितने स्टेट्स होते हैं? टू स्टेट्स, एक ज़ीरो एक वन। ओके, और हमने क्या देखा कि अगर मेरे पास आठ बिट्स हैं टोटल, ओके, तो आठ बिट्स में मैं टोटल ज़ीरो से लेके 255 नंबर्स तक स्टोर कर सकता हूँ। ओके, और यही कारण है आपको बार बार 255 आपके Arduino के codes में दिखेगा। ओके, तो इस वीडियो में हमने Binary numbers के बारे में सीखा है और आ, हमने थोड़ी सी तैयारी Arduino के codes को समझने की कर ली है।